राज़स्तान के पूर्वे उपमुक्यमंत्री सचिन पाइलेट ने शुकरवार को एक बार फिर केंदर की मोधी सरकार पर जम कर निशाना सादा केंदर एकशी कानूनों को लेकर सचेन पाइलेट ने का कि देस का अंदाता के दिनों से कड़ा के कि ठंड में दिली की चैरों और बैटा है और मोधी सरकार किसानों से चर्चा करने का नाटक कर रही है पूर्वा उपमुकी मंतरी शचेन पाइलेट सुकरवार को जहिपूर से भरगपूर जाते हुए दो समय मीडिया से मुकातिब हुए इस दोरान पाइलेट ने का कि हाली में विपक सहीत देश के दो करोड लोगों ने राष्ट पती को हश्ता अक्सर योगत गापन फोंपा की राष्ट पती करसी विदाईकों को पारित होने से रोके उन्होंने का कि केंदर सरकार कुछ पूंजी पतियों को अधिक बड़ावा देने के लिए ये कानून लेकर आई हैं जबकि केंदर सरकार के ही अपने श्योगी दल के मंतरी इस विदाई के खिलाब इस तिपदे रहे हैं इसलिए अब किसानों का अंदोलन जनता का अंदोलन बन चुका हैं और आम आदमी इस अंदोलन से जुड़ चुका है परदान मंतरी नरेंदर मोदी की किसान चोपाल को लेकर पाईलेट ने का कि परदान मंतरी नरेंदर मोदी किसान चोपाल कर रहे हैं और दैस के किसानों से चर्जा कर रहे हैं बाजबा जूट, फरेब और पाकंड की राजनेती करना बंद करे उन्होंने का कि दैस का किसान खुश नहीं है ना विपक्स कुश हैं और ना ही एंडिये के सयोगी दल खुश हैं यहां तक कि कुछ बाजबा नेता भी इस करसी कानून से खुश नहीं है केवल चर्जा के माधियम से परदान मंतरी किसानों को शाधने की कोशिश कर रहे हैं यदि तिनों कानून किसानों के हित में होते तो आज किसान खुशी मनाते ना की सड़कों पर बैढ़ते उन्होंने का कि केंदर को तेनों करसी कानूनों को वापस ले लेना चाहिए राज़स्तान में परदेश संक्टन के विश्टार को लेकर उप मुक्यमंतरी शचिन पाइलेट ने का कि शंक्टन के विस्तार में उन लोगों को मैतो दिया जाएगा जिन्होंने परदेस में खत्म हुई कॉंग्रेस में नई जान फूंकी है ऐसे में जन्ता के पास जाकर जिन्होंने कॉंग्रेस को शता दे लई हैं उन लोगों को शंक्टन में मैतो मिलना चाहिए जिसे कॉंग्रेस के कार्य करताओं को लगे कि उनके कार्य को तवजू दीज गई है इसके साथ ही सरकार में कॉंग्रेस कार्य करताओं का काम होना चाहिए उन्होंने दवा किया कि राज़स्तान में हमारी सरकार के पाश परचन बहुमत है और ये सरकार पूरे 5 साल काम करेगी आने वाले चुनाव और चुनोतियों का हम मिलकर समान करेंगे और बहुमत से जीतेंगे